जी अस्सलाम वालेकुम my dear students, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज हम exercise 14.1 का question number two, sorry question number four का ए पार्ट करेंगे। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैंने पहले से सॉल्व कर लिया है, इसका डाटा वगैरह लिख लिया है ताकि आपका और मेरा टाइम जो है वो सेव हो जाए। इस क्वेश्चन के अंदर जो गिवन डाटा था डियर स्टूडेंट्स एक्स और वाई का, वो मैंने यहाँ पे लिखा है। तीन तीन वैल्यूज़ मैंने ली हैं और बाकी मैंने ये डॉट्स लगा दी हैं अप टू सो ऑन। आप अपनी बुक से इस क्वेश्चन को करने के लिए कंप्लीट डाटा जो है वो नोट करेंगे। मैंने जस्ट तीन वैल्यूज़ लेके और आगे जो है इनके मैंने सम लेके यहाँ पे लिख छोड़े हैं, लेकिन आपने पूरा डाटा लिखना है। तो एक्स और वाई जो था ये गिवन है, और एक्स इंटू वाई और एक्स स्क्वायर के जो ये दो कॉलम्स हैं ये हमने अपनी जो है ना नीड के लिहाज से हमें बना अपने हमने बनाए हैं, क्योंकि हमें क्वेश्चन के अंदर इनकी ज़रूरत पड़ेगी। इस क्वेश्चन में वो हमें एक लीनियर रिग्रेशन मॉडल उसने हमें एक दिया है, ठीक है, जो कि आपके सामने है, मैंने ये लिखा है y is equals to alpha plus beta x plus e। तो ए की जगह पे अल्फ़ा यूज़ किया हुआ उसने, बी की जगह पे बीटा यूज़ किया हुआ है, इसका इशू कोई नहीं है, ठीक है। आपके जस्ट ये नेम्स चेंज है, काम इनका वही है जो पहले है। और ये जो ई है इसको हम एरर टर्म कहते हैं या इसको हम रेजिडुअल भी बोलते हैं। तो इसको हम यूज़ करेंगे, लेकिन इस क्वेश्चन में नहीं, बल्कि अगले क्वेश्चंस में आगे जाके हम इस टर्म को जो है ना वो देखेंगे डिटेल में। इसका एक छोटा सा जो है ना वो फार्मूला यूज़ किया जाता है, वाई माइनस वाई हैट। तो जब भी हम अपनी गिवन वाई में से एस्टिमेटेड वाई को जब माइनस करते हैं तो हमारे पास ये जो एरर टर्म है ये फाइंड आउट हो जाती है। तो ये रेग्रेशन मॉडल के बाद उसने नीचे क्वेश्चन के अंदर एक लाइन में लिखा भी है कि आप रिग्रेशन इक्वेशन फाइंड करें जिसमें ब्लड प्रेशर ऑन एज का उसने ज़िक्र किया हुआ है। तो ब्लड प्रेशर को उसने वाई वेरिएबल के साथ शो किया है, जबकि एज को उसने एक्स वेरिएबल का नाम दिया है, ठीक है। तो एक्स और वाई का ये जो डाटा गिवन था वो मैंने यहाँ पे टेबल के अंदर लिख लिया है, जो कि आपकी बुक्स पे भी दिया गया।
तो ब्लड प्रेशर, जो ब्लड प्रेशर है ऑन एज है, इसका मतलब है वाई ऑन एक्स। तो हमने इसमें वाई ऑन एक्स लाइन, ये जो लाइन मैंने लिखी है y hat is equals to a plus b x, ये फाइंड करनी है। और इसको फाइंड करने के लिए हमने ये फार्मूला जो पीछे भी यूज़ करते आ रहे हैं, सेम वही फार्मूला है बी के और ए का, जो मैंने यहाँ पे लिखा है फार्मूला, और लिखने के बाद मैंने उसके अंदर वैल्यूज़ पुट कर दी हैं। एन हमारा जो है वो ट्वेंटी, सॉरी ट्वेल्व है। जब हम अपनी एक्स की तमाम वैल्यूज़ को या वाई की तमाम वैल्यूज़ को काउंट करते हैं तो वो हमारा स्मॉल एन होता है, और वो इसमें उसने हमें ट्वेल्व दिया हुआ है। ठीक है, ये आप काउंट करें, ये आपका ट्वेल्व होगा। Then sum x y, x y का जो सम है वो मैंने ये कॉलम ड्राइव करने के बाद इसका ये सम लिया था। और एक्स और वाई कैसे बनेगा, एक्स को और वाई को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका एक्स और वाई का कॉलम ड्राइव हो जाएगा। एक्स जो हमारी फर्स्ट वैल्यू है फिफ्टी सिक्स, इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे वाई की फर्स्ट वैल्यू के साथ वन फोर्टी सेवन, तो हमारा एक्स वाई की जो फर्स्ट वैल्यू है वो आ जाएगी एट टू थ्री टू। इसी तरह मैंने एक्स और वाई की सारी वैल्यूज़ को फाइंड आउट करने के बाद उसका सम लिया है। तो एक्स और वाई का सम मैंने इस फॉर्मूला के अंदर यहाँ पे eight nine eight nine four put कर दिया। फिर मैंने फॉर्मूला का जो माइनस है वो लगाया, देन सम एक्स, एक्स का सम लिया जो मेरे पास एट ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट आ रहा था, और उसको मैंने वाई के सम के साथ वन सिक्स एट फोर के साथ मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, जो कि फॉर्मूला हमें रिक्वायर्ड कह रहा है, जो फॉर्मूले के अंदर हमें चाहिए, और डिवाइड कर दिया उसको अगेन अपने स्मॉल एन जो कि ट्वेल्व है, सम एक्स का जो है वो स्क्वायर है पहले, उसके बाद सम लिया, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का एक कॉलम ड्रॉ किया। ठीक है, एक्स की सारी वैल्यूज़ का स्क्वायर करते जाएं तो आपका एक्स स्क्वायर का एक कॉलम बनता आएगा, और लास्ट पे फिर आप उसका सम ले लीजिएगा, और वो सम आपने इस फॉर्मूले के अंदर यहाँ पे यूज़ कर लेना है। थ्री फोर फोर वन सिक्स जो मल-, जो कि हमारे स्मॉल एन से मल्टीप्लाई हो रहा है, और फिर उसमें से माइनस कर देना है हमने सम एक्स होल का स्क्वायर, मीन्स का जो ये वाला सिक्स ट्वेंटी एट है एक्स का जो सम है इसका हमने बाद में स्क्वायर कर लेना है। तो जब हम इस फॉर्मूले को हल करेंगे इन वैल्यूज़ को, तो हमारे पास बी का एक आंसर आ जाएगा वन पॉइंट वन थ्री। बी को फाइंड आउट करने के बाद हमें ए रिक्वायर्ड होता है, जो कि इक्वेशन के अंदर हमें ये ए जो चाहिए होता है, इसके लिए फिर हम ये फॉर्मूला लिखते हैं जो हमने पहले भी यूज़ किया हुआ है, sum y minus b sum x over small n. और इसमें सम वाई जो है वो मैंने गिवन था ऊपर जो मैंने लिया था वो मैंने पुट कर दिया।
उसका सम उसको उसमें से फिर माइनस मैंने कर दी, ये बी की वैल्यू जो हमने ये फाइंड की है इस बी को मैंने यहाँ पुट कर दिया और सम एक्स के साथ इसको सिक्स ट्वेंटी एट के साथ मल्टीप्लाई कर दिया और डिवाइड कर दिया ट्वेल्व के साथ, तो मेरे पास ए का एक आंसर आ रहा है एटी पॉइंट सेवेंटी एट। तो बी और ए फाइंड करने के बाद इन दोनों को मैं अपनी इस रेग्रेशन इक्वेशन के अंदर पुट करूँगा तो मेरे पास जो है ना मेरी इक्वेशन फाइंड आउट हो जाएगी। और वो इक्वेशन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इस बी का और ए का जो आंसर है वो हम जब यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास एक स्पेसिफाइड वाई हैट की एक इक्वेशन आ जाएगी जिसमें ए हमारे पास है eighty point seventy eight plus equation का और बी की वैल्यू वन पॉइंट वन थ्री और साथ एक्स। ये हमारे पास हमारी जो रेग्रेशन इक्वेशन लाइन है वाई ऑन एक्स ये फाइंड हो जाएगी। ठीक है, फिर उसने हमें क्वेश्चन के अंदर स्टूडेंट से एक चीज़ पूछी है। वो कहता है कि अगर हमारे पास जो x की वैल्यू है, मतलब एज अगर हमारे पास जो x है वो अगर 45 हो तो हमारा y जो है हैट कितना निकलेगा। तो हमने जो अपनी इक्वेशन फाइंड की थी ये वाली y hat is equals to eighty point seventy eight plus one point one three x, इसके अंदर इसका जो x है उसके अंदर ये 45 पुट कर देंगे हम। तो इस हम जब इसको सॉल्व करेंगे इसको इससे मल्टीप्लाई करके और देन फिर इसके आंसर को और 80.78 को जब ऐड करेंगे तो हमारे पास y हैट की एक स्पेसिफिक वैल्यू आ जाएगी 132। एक ये चीज़ उसने एक्स्ट्रा पूछी है इस क्वेश्चन के अंदर, और एक उसने इस क्वेश्चन के लास्ट लाइन में पूछा हुआ है कि यूनिट चेंज बताएं हमें कि इस क्वेश्चन के अंदर यूनिट चेंज कितना आएगा। तो स्टूडेंट्स आपने याद रखना है कि यूनिट चेंज जो है वो हमेशा बी की वैल्यू को कहा जाता है। हमारी इक्वेशन के अंदर जो हमारी बी की वैल्यू होती है वही हमारी हमारा जो होता है वो यूनिट चेंज होता है। और बी की वैल्यू हमारे पास इस क्वेश्चन के अंदर है वन पॉइंट वन थ्री, तो वन पॉइंट वन थ्री जो है वो हमारा यूनिट चेंज है। ये इसका आंसर है। ठीक है, ये हमने यहाँ से इस फॉर्मूले से जो फाइंड किया था बी वाई वन एक्स, वही हमारा यूनिट चेंज होता है। तो ये एक उसने अलग से एक चीज़ पूछी थी आपसे। तो ये स्टूडेंट्स हमारा आज का लेक्चर था, यहाँ पे कंप्लीट है। ये क्वेश्चन हमारा फोर का है पार्ट। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम इसका नेक्स्ट पार्ट करेंगे। और अगर किसी स्टूडेंट को कोई चीज़ अगर नहीं समझ आई इस पूरे क्वेश्चन के अंदर तो आप जो है वो मुझे कमेंट्स में मुझसे पूछिएगा, तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको इसका आंसर दूंगा। अदरवाइज़ आप लोग मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भी मुझसे राब्ता कर सकते हैं। किसी भी किस्म की अगर प्रॉब्लम है आपको स्टैट में, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप मुझसे उस क्यूरीज के बारे में डिस्कस कर सकते हैं। तो मज़ीद ये है कि अपना ख्याल रखिएगा और दुआ में याद करिएगा। वीडियो को जो है वो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी बाकी फ्रेंड्स के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप न्यू हैं तो। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफिज़।